गुद मॉर्निंग एब्रीवन, वेलकम बैक टु मैं चानल आटोमेशन हब सार्थक और आज का वीडियो थोड़ा स्पेशल रहेगा क्योंकि मैं आज से एक हिंदी वाला चीज स्टार्ट कर रहा हूं मैं जो भी अपना वीडियो इंग्लिश में डालूँगा मैं उसको हिंदी में भी उसका एक सेपरेट रेकॉर्डिंग रहेगा उसका प्लेइलिस रहेगा क्योंकि काफी स्टुडेंट्स मेरे उन्होंने मेरे को बोला कि सरा आप जरा हिंदी में डालिए और कुछ लोगों से मुझे इमेल वगर आया और सजेशन्स भी आया कि अगर मैं हिंदी में डालूँगा तो फिर कुछ ऐसे लोग जो मदब हमारे अलग-अलग प्रांतों से आते हैं जो कि उनकी इंगलिश इतनी स्ट्रॉंग नहीं है तो उनके लिए मैं हिंदी में स्टार्ट करना चाता हूँ तो आज का विडियो थोड़ा डिफरेंट है क्योंकि आज मैं आपको एक complete picture देना चाता हूँ कि टेस्टिंग में आपका career क्या हो सकता है जोग सोचते हैं कि टेस्टिंग development से थोड़ा नीचे दरजे में आता है जो कि ऐसा है नहीं तो आज मैं आपको बताऊंगा कि testing में ऐसा क्या है जो testing में ऐसा क्या career बन सकता है आपका जिससे आपको अच्छा recognition भी मिले और salary भी अच्छी मिले और सब कुछ अच्छा मिले तो मैं आज शुरू से आपको बताऊंगा आज के वीडियो में मैं कुछ technical चीज से बताऊंगा नी लेकिन मैं next video onwards जो भी technical चीज मैं English में बताऊंगा same चीज so typically अगर मेरा channel में कुछ upload होगा तो one video will be in English और दूसरा video Hindi में रहेगा ऐसे ही हम लोग आगे बढ़ेंगे तो आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप testing as a career कैसे progress कर सकते हैं okay तो मैंने एक छोटा सा slide बना रखा इधा है तो देखे पहले अगर आप testing को पूरा अपना career बनाना चाहते हैं तो देखे यहाँ पर मैंने 1,2,3,4,7,8 से लिखा है लेकिन Java for Selenium इसको भूल जाईए आप तो टेस्टिंग में सबसे शुरुवाती दौर पर आपको पहले manual testing सीखनी बढ़ेगी अगर आप manual testing नहीं सीखोगे और directly automation testing में jump करोगे तो फिर आपको problem हो जाएगी माना ये channel मेरा automation के उपर है लेकिन ये video जो मेरा है वो directly testing as a career क्या माइने रखता है उसको कैसे pursue करना है उसके बारे में बताना चाहता हूँ तो first and foremost चीज़ आप manual testing करेंगे उसके बाद आपको automation testing में आना है automation testing is nothing but आज कल की date में हम इसको SDET कहते हैं तो software developer engineer something like that मुझे इसका पूरा expansion याद नहीं है what is SDET तो आपको पहले manual testing सीखनी पड़ेगी manual testing पूरा समझना पड़ेगा manual testing आपका base बनाएगा कि हाँ software testing में हमें ये करना है अब उसको फिर automate कैसे करना है उसको पहले फिर robotic चीज़ें कैसे बनानी है फिर वो automation testing में आ जाता है ठीक है तो automation testing में पहली एक चीज़ जो हम सब लोग डरते है वो एक है programming language एक programming language तो आपको सीखना ही है आप चाहे Ruby सीखो, चाहे आप Java सीखो चाहे आप C Sharp सीखो Python, Perl, PHP आपको जो सीखना है सीखो लेकिन आपको एक language सीखना ही पड़ेगा और I think आज कल मार्केट में Java और Python सबसे ज़्यादा stronghold चल रहा है Ruby भी है बट Ruby का आपको support इतना ज़्यादा नहीं मिलेगा लेकिन Java I think 85 to 90% सारे companies में Java और नौकरी भी Java पे सबसे ज़्यादा आती है तो I think Java सीख लेना चाहिए और Java में आपको बहुत ज़्यादा help मिल जाएगा support मिल जाएगा Java में आपको बहुत ज़्यादा blogs मिल जाएगे और Java इतना difficult भी नहीं है Java is a forgettable language regular practice में रहना पड़ता है तो आपका काम हो जाएगा ठीक है अब Java में क्या क्या सीखना है आपको देखिए आपको जावा में basics Java programming यह सीखनी है ठीक है basic Java programming सीखनी है concatenation के बारे में सीखना है data types के बारे में सीखना है for loop if else while loop के बारे में सीखना है for each loop के बारे में सीखना है उसके इलावा आपको single dimensional arrays के बारे में सीखना है multi dimensional arrays के बारे में सीखना है ठीक है, उसके बाद आपका जो oops concept आ जाता है जो की बहुत ज़्यादा strong है, आपको functions या methods जो भी तुनों सेमी है उनके बारे में बहुत अच्छे से सीखना है कि overloading functions क्या होते हैं ठीक है, उसके बाद आपको object-oriented programming का और depth वाले concept में आना है, जैसे कि मैं जैसे आपको बोलूं कि आपको interface के बारे में सीखना है, आपको polymorphism के बारे में सीखना है, dynamic polymorphism क्या होता है, static polymorphism क्या होता है, फिर आपको inheritance के बारे में बहुत कुछ चीज़ें सीखने को मिलेंगी, आपको classes and objects के बारे में बहुत कुछ सीखना है, abstraction के बारे में सीखना है, और आपको ये भी जानना चाहिए कि pure abstraction क्या होता है, partial abstraction क्या होता है, तो ये सारी चीज़ों के बारे में सीखिए, constructors, objects, implements और extends ये चीज़ें होती क्या है, इन चीज़ के बारे में बहुत जादा अगर आप strong हो गए, अगर ये concept आपका strong बन गया, तो selenium आपके लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, आराम से आप automation testing कर सकते हैं, ठीक है, उसके बाद थोड़ा collection API के बारे में जान लिजिए, एकदम detail में जानने की जुरूद नहीं है, experience के साथ दिरे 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 आपको पता लग जाएगा, लेकिन शुरुवाती दौर पे list के बारे में थोड़ा जान लिजिए, इसमें आपका काम लगबग हो जाएगा, आप coding क परना start कर दिजिए, इसमें आपका ज्यादा time नहीं लगेगा, ठीक है, उसके बाद selenium सीखने के लिए सबसे important चीज़ है, आप directly selenium web driver मत सीखिए, जावा सीखने के बाद आप directly selenium web driver मत सीखिए, उससे पहले मैं advice करूँग, आप test engine सीख लिजे, क्योंकि देखे, selenium web driver का जब हम लोग चोटा मोटा code करते हैं, हम लोग बार बार at the rate test annotations use करते हैं, तो कभी-कभी लोग confused हो जाते हैं कि हम ये at the rate test use क्यों करते हैं, और बाद में बताते हैं कि इसके बारे में हम बताएंगे, सीखेंगे, तो इससे अच्छा ये है क्या पहले ही सीख लोग, test engine कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, एक दो दिन में आप test engine अच्छे से सीख जाओगे, code भी कर लोगे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन मैं फिर भी ये सोचता हूँ कि test engine हमें selenium सीखने से पहले सीख लेनी चाहिए, web driver सीखने से पहले, उसके बाद आप selenium web driver अच् आप दोनों चीज़े सीखिए, command prompt से कैसे यूज़ करते हैं, और इसको हम लोग directly as a maven project बना के उसमें dependence कैसे डालते हैं, वो भी सीख लीजिए, ant बनाना सीख लीजिए, ant सीख लीजिए, क्योंकि ant में आपको xslt reports का थोड़ा एक अच्छा रहता है, माना कि extend reports जितना बहुत बहुत शांदार नहीं होता, लेकिन फिर भी वो काफी अच्छा रहता है, आप जड़ा xslt reports के बारे में सीख लीजिए, थोड़ा pom.xml file के बारे में सीख लीजिए, इसमें interview में काफी आपको help हो जाएगी, उसके बाद Jenkins, Jenkins तो आजकल बहुत जादे important है, Jenkins सीखने से पहले म इसी चीज है, जो कि आपको बहुत help करेगी code को push करने में, pull करने में, ये सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलेगी, तो आप पहले GitHub सीख लीजिए, पहले git सीखे, what is git, फिर आप Jenkins सीखे, ठीक है, एक बार आप Jenkins सीख लीजिए, normal आप, देखिए आपका code run कैसे कर रहा है, क् what is Jenkins, what is GitHub, code को pull और push कैसे करते हैं, वो थोड़ा अच्छे से सीख लीजिए, क्योंकि थोड़ा software अलग हो जाता है, थोड़ा configuration change होते हैं, Selenium में एक ऐसी चीज़ है, जिसमें आपको बहुत ज़्यादा configurations करनी पड़ेंगी, environment variables, properties बहुत ज़्यादा set करना पड़ेगा, तो इ concept use करते हैं, फिर reports बगरा बनाते हैं, logs बगरा बनाते हैं, तो उसमें क्या होता है, इनसान confused हो जाता है, तो आप शुरुआती दोर पी सीखिए, और एक चीज़ी लोग पूछते हैं कि हम कितने टाइम में automation पूरा सीख लेंगे, automation आपको पूरा सीखने में coding के साथ minimum one and half months to two months का time लगेगा, दो महिने बाद आप confident हो सकते हो कि हाँ, अभी मैं interview face कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, तो आप दो महिने अपने आपको time दीजिए, आराम से आपका हो जाएगा, framework design pattern, ये सुनने में बड़ा अजीब सा लग रहा होगा, ये data driven क्या है, page object model क्या है, with page factory है, without page factory ह hybrid, bdd cucumber, ये सारी चीजें इतनी difficult नहीं है, अगर आप number six तक कर लेंगे तो number seven भी हो जाएगा, number seven framework design करना is not a big deal, अगर आपके concept strong है, अगर आपको top six points अच्छे से आते हैं, तो framework design आप एक दिन में भी सीख सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ये सब जो बोते हैं framework कर pattern होता है, structure बनाना पड़ता है, packages और उसमें, और उसको यहाँ यहाँ फाइल को लगाना पड़ता है, और उनको जोड जाड़के, एक पूरा unit end-to-end बनाके testing करते हैं, वो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, पहले आप bits and pieces को अच्छे से सीख लीजी और उसको अच्छे से gather कीजिए, फिर आप इस framework design, चाहे कोई भी framework हो, ऐसा नहीं कि keyword driven और hybrid और data driven में बहुत ज़्यादा फरक है, इतना ज़्यादा फरक नहीं है, हर जगे हम data use करते ही हैं, तो कोई भी आप एक सीख लोगे न, तो दूसरा आपको सीखने में कोई time नहीं लगेगा, वो interviewers अगर नहीं किया है, तो यह सब बकवास बात हैं, यह सब कुछ होता नहीं है, आप एक चीज़ सीख लो, it is more than enough, बाकि चारी चीज़े हो जाएंगी, तो यह सब tension देने वाली बात है, इसमें कुछ है नहीं, इसके बाद अगर आप और आगे बढ़ना चाहो, तो आज कल market में rest assured ब मैंने टूल है Google में, which is very intuitive, आपको बहुत अच्छा help मिलेगा उसमें, उसके बाद आप automate करना भी सीख लीजे, मैं अपने चैनल में rest assured को automate कैसे करते हैं, मैं आगे इस चीज़ के बारे में बताऊंगा, ठीक है, इसके बाद आप अभी जो market में बहुत जादा hot है, उसे कहते ह पारे tools हैं, जैसे कि Cell Android है, iOS Driver है, Calabash है, लेकिन Appium आप यूज़ कीज़े, क्योंकि Appium यूज़ करने पे, आपको Android phones भी आप automate कर सकते हैं, और iOS phones भी आप automate कर सकते हैं, तो आप Appium यूज़ कीज़े, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, करियर बहुत अच्छा progress करेगा, कि मुझे नहीं लगता कि एक महिने के बाद आपको free license मिलेगा, loadrunner भी बहुत अच्छा tool है, ऐसा कुछ नहीं है, आप दोनों चाहें, तो सीख सकते हैं, ETL testing भी आप सीख सकते हैं, जिनका database बहुत पसंद है, some people have the knack of knowing database much better, तो उनके लिए ETL testing बहुत अच्छा scope है, लेकिन हम सब को थोड़ा बहुत ETL testing आना चाहिए, माना कि Big Data Hadoop के through, शायद हम लोग पूरा end-to-end इतनी जल्दी ना सीख पाएं, लेकिन फिर भी जो लोग ETL testing में जाना चाहते हैं, वो लोग जा सकते हैं, और security testing आज कल बहुत जादा important हो गया है, तो security testing में आप OWASP top 10 और Bob Suite और फिर cross-site scripting ले लो, XSS, तो बहुत सारी चीज़ें security testing में, मैं security testing का specially वीडियो बनाऊंगा, जिसमें हम काल Linux और Python यूज़ करके, हम आपको बताएंगे कि कैसे आप एक ethical hacker बन सकते हो, तो ये सारी चीज़ें आप सीखिए, testing में बहुत अच्छा career है, बहुत अच्छा future है, और अपने आपको upgrade करते रही है, अब तो Selenium 4 का beta version भी आ चुका है, हो सकता है, उसका full and final version भी बहुत जल्दी market में launch हो जाए, तो दीरे दीरे चीज़ें advance हो रही है, automation में career बहुत अच्छा है, आपको Selenium बहुत अच्छा सीखने को मिलेगा, ठीक है, तो आप प्लीज प्लीज अपने काम पर ध्यान दीजे और अच्छे से सीखिए, आप जब भी चाहे मुझे message कर सकते हैं, मुझे आप call कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, तो definitely आप इसमें career आगे बढ़ा सकते हैं, तो please reach out to me, और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि time पर आपको respond कर दूँ, और testing में ब और मुझे help कीजिए कि मैं आगे आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे वीडियोज ला सकूँ, thank you so much, signing off guys